नमस्कार, ये शो का दूसरा एपिसोड है। आज के इस एपिसोड में हम बात करेंगे देश में होने वाले राष्ट्रपति चुनाव के बारे में। हम जानेंगे कौन हो सकता है देश का पंद्रहवां राष्ट्रपति, कैसे होता है राष्ट्रपति का चुनाव, क्योंकि राष्ट्रपति के चुनाव का तरीका बाकी चुनावों से बिल्कुल अलग होता है। तो चलिए आज का ये सफ़र शुरू करते हैं। भारत देश की विश्व में अलग पहचान है और हो भी क्यों ना, यहाँ की संस्कृति विश्व भर को अपनी ओर आकर्षित करती है। लेकिन इन सब के बीच भारत की राजनीति पर भी दुनिया भर की निगाहें गड़ी रहती हैं। भारत में लगभग पूरे वर्ष चुनाव, चुनावी रैलियां, चुनावी प्रचार लगा ही रहता है। कभी किसी राज्य में चुनाव होता है तो कभी किसी और राज्य में, कभी विधानसभा चुनाव, कभी लोकसभा। चुनावों का दौर पूरे वर्ष भारत भर में कहीं ना कहीं चलता ही रहता है। बीती दस जून को चार राज्यों में राज्यसभा सांसदों के चुनाव हुए, जिसमें सोलह सीटों पर कई उम्मीदवारों ने अपना अपना नामांकन किया था, जिसके नतीजे भी अब तक आ चुके हैं। लेकिन फिर वही, जैसा कि हम बात कर रहे थे कि भारत में चुनावों का सिलसिला चलता ही रहता है, तो भैया अब भारत में देश की सर्वोच्च पद या कहें तो देश की प्रथम नागरिक यानी राष्ट्रपति पद के चुनाव होने वाले हैं। वर्तमान में रामनाथ कोविंद चौदहवें राष्ट्रपति के रूप में अपना पदभार संभाल रहे हैं। पच्चीस जुलाई दो हज़ार सत्रह को रामनाथ कोविंद ने राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली थी। उनका कार्यकाल पच्चीस जुलाई दो हज़ार बाईस को पूरा हो रहा है और भारत के अंदर हर काम भारतीय संविधान को ध्यान में रखकर किया जाता है। तो भारतीय संविधान का अनुच्छेद बासठ ये कहता है कि राष्ट्रपति की पदावधि की समाप्ति से हुई रिक्ति को भरने के लिए निर्वाचन प्रक्रिया पदावधि की समाप्ति से पहले ही पूर्ण कर लेनी चाहिए। नहीं समझ में आया? समझाते हैं। राष्ट्रपति का कार्यकाल खत्म होने से पहले दूसरे राष्ट्रपति को चुनने के लिए राष्ट्रपति पद की चुनावी प्रक्रिया राष्ट्रपति का कार्यकाल खत्म होने से पहले ही हो जानी चाहिए। यही कारण है कि राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का कार्यकाल पच्चीस जुलाई को खत्म हो, उससे पहले अठारह जुलाई को राष्ट्रपति पद के चुनाव किए जाएंगे और उसका परिणाम इक्कीस जुलाई तक घोषित भी कर दिया जाएगा। यानी इक्कीस जुलाई दो हज़ार बाईस को भारत को और भारत के देशवासियों को भारत के पंद्रहवें राष्ट्रपति का नाम पता चल जाएगा। अब बात कर ली जाए कि राष्ट्रपति का चुनाव होता कैसे है, तो हमारे भारत देश में राष्ट्रपति का चुनाव आम चुनाव से बिल्कुल अलग होता है। भारत में राष्ट्रपति चुनाव का तरीका सबसे अलग है, या फिर आप इसे सबसे अच्छा संवैधानिक तरीका भी कह सकते हैं। भारत में राष्ट्रपति का चुनाव निर्वाचक मंडल यानी कि इलेक्टोरल कॉलेज करता है, या सिंपल भाषा में कहें तो भारत की जनता अपने राष्ट्रपति का चुनाव सीधे नहीं कर सकती, बल्कि उनके वोट द्वारा चुने गए प्रतिनिधि राष्ट्रपति का चुनाव करते हैं।
राष्ट्रपति चुनाव के लिए सभी प्रदेशों में चुने गए सदस्य लोकसभा सांसद को वोट डालते हैं, लेकिन राष्ट्रपति द्वारा संसद में नामित सदस्य और राज्यों के विधान परिषद के सदस्य वोट नहीं डाल सकते, क्योंकि वह सीधे जनता द्वारा चुने गए सदस्य नहीं होते हैं। इस चुनाव में खास तरीके से वोटिंग होती है, जिसे सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम कहते हैं। यानी वोटर केवल एक होता है, लेकिन राष्ट्रपति पद के उम्मीदवारों में अपनी प्राथमिकता तय कर देता है। जैसे वोटर्स का जो सबसे ज़्यादा पसंदीदा उम्मीदवार है उसका नाम बैलेट पेपर पर पहले लिखा जाता है, फिर दूसरे उम्मीदवार का नाम लिखा जाता है और उसके बाद तीसरे उम्मीदवार का नाम लिखा जाता है। यदि पहली पसंद वाले उम्मीदवार के वोटों से विजेता का फैसला नहीं हो सकता तो उम्मीदवार के खाते के वोट दूसरे कैंडिडेट को ट्रांसफ़र कर दिए जाते हैं, जिसे सिंगल वोटर ट्रांसफ़र कहा जाता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि वोट डालने वाले सांसदों और विधायकों के वोट की कीमत अलग अलग होती है? यह वोट की कीमत जिस तरह तय की जाती है उसे आनुपातिक प्रतिनिधित्व व्यवस्था कहते हैं। उदाहरण के लिए हम माने तो गोवा राज्य में प्रत्येक विधानसभा में वोटर लगभग चालीस से पचास हज़ार होते हैं। वहीं यूपी की विधानसभा की बात करें तो इसमें लगभग तीन से चार लाख वोटर होना आम बात है। इसलिए इलेक्टोरल कॉलेज में सांसद और अलग अलग राज्यों के विधायकों की वोट की कीमत अलग अलग होती है, जिससे देश के हर नागरिक की पसंद बराबरी से दर्ज हो सके। अब आप सोच रहे होंगे कि सांसदों और विधायकों के वोट की कीमत निकाली कैसे जाती है, तो भैया उसके लिए एक फॉर्मूला को आधार बनाया जाता है। तो यदि आप गणित के विद्यार्थी हैं तो ये बात आपको जल्दी समझ आ जाएगी, बाकी लोग भी इस तरह समझ सकते हैं। देखिए, इसके लिए हमें सबसे पहले राज्य की जनसंख्या जाननी होती है। फिलहाल इस फॉर्मूले के लिए उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना का इस्तेमाल हो रहा है। यह फॉर्मूला दो हज़ार छब्बीस तक रहेगा। उसके बाद पता चलेगा कि जनसंख्या का कौन सा वर्ष चुना जाएगा। अब हम बताते हैं कि किसी विधायक के वोट की कीमत कैसे पता चलती है। यह समझिए कि प्रदेश की जनसंख्या को विधायक की जनसंख्या से भाग दे दिया जाएगा। यानी कि अगर उत्तर प्रदेश की उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना की माने तो आठ करोड़ अड़तीस लाख उनचास हजार नौ सौ पाँच है और उत्तर प्रदेश के टोटल विधायक हैं चार सौ तीन। अब आठ करोड़ अड़तीस लाख उनचास हजार नौ सौ पाँच में चार सौ तीन का भाग दे दिया जाएगा तो संख्या आएगी दो लाख आठ हजार चौंसठ। अब आई हुई संख्या में एक हजार का भाग दे दिया जाएगा तो दो सौ आठ निकल कर आएगा। इसका मतलब ये हुआ कि यूपी के एक विधायक के वोट की कीमत दो सौ आठ वोटों के बराबर है। लेकिन अब यूपी में विधायकों की संख्या चार सौ तीन है तो चार सौ तीन में दो सौ आठ का गुणा कर दिया जाए तो यूपी की तरफ से कुल तिरासी हजार आठ सौ चौबीस वोट राष्ट्रपति के चुनाव में डाले जाएंगे।
ऐसे ही हर राज्य के विधायकों के वोट की कीमत अलग अलग होगी। अब हम बात करेंगे सांसदों के वोट की कीमत की। तो सांसदों के वोट की कीमत कैसे निकालते हैं, तो उसके लिए भी एक फॉर्मूला होता है कि सभी राज्यों के विधायकों के वोट की कुल कीमतों को लोकसभा राज्यसभा के कुल चुने हुए सांसदों की संख्या में से भाग दे दिया जाता है। तो जो भाज्य संख्या निकल कर आती है वह संख्या सांसदों के वोट की कीमत होती है। आपको बता दें कि अभी तक उन्नीस सौ सत्तानवे से एक सांसद के वोट की कीमत सात सौ आठ हुआ करती थी, लेकिन फिलहाल उसमें कुछ कमी आई है और कमी आने के साथ साथ एक सांसद के वोट की कीमत लगभग सात सौ हो गई है। लेकिन अब आप सोच रहे होंगे कि यह कमी आई किस वजह से है, तो कमी आने के पीछे की एक वजह है और वह वजह यह है कि इस बार जम्मू कश्मीर में पहले की तरह विधानसभा नहीं है। लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि जम्मू कश्मीर और लद्दाख के सांसदों की राय राष्ट्रपति चुनावों में दर्ज नहीं की जाएगी। यहाँ के सांसद राष्ट्रपति चुनाव में उसी तरह से हिस्सा लेंगे जिस तरीके से पहले लेते हुए आए हैं और अपना वोट भी दर्ज कराएंगे। अब उस मुद्दे पर आते हैं जिसका पूरे देश को इंतजार है कि अगला राष्ट्रपति कौन होगा। इस मुद्दे पर सत्ताधारी पार्टी बी जे पी और विपक्ष दोनों में जबरदस्त घमासान है। भारतीय जनता पार्टी सत्ता में होने की वजह से चाहेगी कि इस बार भी उनके द्वारा ही लाया गया राष्ट्रपति चुना जाए, लेकिन विपक्ष की बात की जाए तो ममता बनर्जी पूरे विपक्ष को एकजुट करने में लगी हैं। देखना होगा कि क्या ममता बनर्जी पूरे विपक्ष को एकजुट कर पाती हैं। और वहीं एन सी पी अध्यक्ष शरद पवार ने उम्मीदवारों की लिस्ट से अपने नाम को पूरी तरीके से दरकिनार करते हुए कहा है कि मैं राष्ट्रपति पद की उम्मीदवार की रेस में नहीं हूं, और यह कहकर विपक्ष के प्रस्ताव को पूरी तरीके से उन्होंने खारिज कर दिया है। वहीं नीतीश कुमार ने भी साफ कर दिया है कि वह राष्ट्रपति पद के उम्मीदवारों की लिस्ट में शामिल नहीं है। लेकिन विपक्ष के कुछ चेहरे हैं जो राष्ट्रपति पद की उम्मीदवार वाली लिस्ट में अपना नाम दाखिल करवा चुके हैं, जिसमें सबसे पहले गोपाल कृष्ण गांधी ने साफ किया है कि वह राष्ट्रपति पद का चुनाव लड़ेंगे। जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री फारूक अब्दुल्ला ने भी राष्ट्रपति पद के उम्मीदवारों के लिए अपना मन बना लिया है। लेकिन अब देखने वाली बात यह होगी कि ममता बनर्जी विपक्ष को एकजुट कर पाएंगी, क्योंकि ममता बनर्जी सबसे पहले दिल्ली आईं और विपक्ष के नेताओं से बात की। लेकिन अब देखने वाली बात यह होगी कि राष्ट्रपति पद के उम्मीदवारों की लिस्ट में विपक्ष का कौन सा नाम होता है।
क्योंकि बीते मंगलवार को बीजेपी ने तो अपने राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार की घोषणा भी कर दी है। बीजेपी की ओर से द्रौपदी मुर्मू को अपना राष्ट्रपति उम्मीदवार घोषित किया गया है और यूपीए की तरफ से भी यशवंत सिन्हा का नाम सामने आया है। तो अब देखना यह होगा कि किसकी जीत होती है और कौन बनता है देश का अगला राष्ट्रपति। फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त, फिर मुलाकात होगी अगले एपिसोड में। तब तक आप कमेंट करके बताइए कि अगले राष्ट्रपति के रूप में आप किसे देखना चाहते हैं। नमस्कार।
क्या, क्यों, कहां, कैसे और कब, मुद्दे की तह तक पूरी कहानी सुनिए। KIA NEWS पर देखिए Khabardar Show हर बुधवार और शनिवार शाम सात बजे।